नमस्ते छात्रों, YouTube channel IndiaOldDays में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में मराठों के महान सरदार नाना फङनवीस के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा छात्रों, जो नाना फङनवीस नामक चैप्टर है यह है इतिहास विषय का एक महत्वपूर्ण चैप्टर है और एग्जाम में भी कई बार क्वेश्चन पूछ लेते हैं। और इससे पहले वाले वीडियो में हमने महादजी सिंधिया के बारे में जानकारी प्राप्त की थी। तो देखिएगा, ये दो मराठा सरदार ऐसे थे जिन्होंने मराठों की जो प्रभुता है उसको अपने मतलब अपने प्राणों की बाजी लगा के भी इन्होंने बचाया था। ठीक है, तो देखिएगा जो भी आंग्ल मराठा युद्ध हुए हैं उनमें देख लो, चाहे फिर या फिर कोई और कोई विदेशी शक्ति आई है तो उनको देख लो, इन दोनों सरदारों ने अच्छे से उनको मुँह तोड़ जवाब दिया था। ठीक है, तो देखिएगा जो ये आपका नाना फङनवीस है, इनका जन्म सत्रह सौ बयालीस ईस्वी में हुआ था और अट्ठावन वर्ष की अवस्था में अठारह सौ में इनका देहांत भी हो जाता है। ठीक है, तो जो नाना फङनवीस में है ये हमेशा से गंभीर रहने वाले व्यक्ति थे और मतलब इनको किसी ने भी कभी भी हंसते हुए नहीं देखा था और ये बहुत ही आ, मतलब नियमित जीवन व्यतीत करने वाले थे और अपने प्रशासन की प्रत्येक बात को स्वयं देखते थे, किसी काम को खुले रूप में करना पसंद नहीं करते थे। आ, मतलब जैसे कि जो महादजी सिंधिया वो खुले विचारों के थे, सबके साथ मिल बांट कर काम करते थे, लेकिन नाना फङनवीस जस्ट उनके अपोजिट थे। वो मतलब ऐसा नहीं करते थे। वे हमेशा से अपने क्रियाकलापों को गुप्त रखते थे और अपने व्यवहार में सदैव औचित्यपूर्ण व न्यायपूर्ण रहते थे। किसी गलत काम को करने से या फिर धोखेबाजी करने से उन्हें डर लगता था। उनमें महादजी सिंधिया की जैसी आत्मनिर्भरता बिल्कुल भी नहीं थी। ठीक है, और वे सबसे अलग अलग सलाह लेते थे, परंतु कार्य अपने निर्णय के अनुसार करते थे और अपने अधीनस्थ जो कर्मचारी थे उनसे ये बहुत ज़्यादा कड़ी मेहनत भी करवाते थे, जिससे वे किसी के भी मतलब प्रिय व्यक्ति नहीं थे और उनके जीवन को सदैव खतरा बना रहता था, अर्थात उन्होंने अपने शत्रु फैला रखे थे। नाना फङनवीस में सैनिक नेतृत्व की योग्यता तो बिल्कुल भी नहीं थी, वे समझौतावादी भी नहीं थे। उन्होंने मतलब धीरे धीरे शासन की सारी शक्ति अपने हाथ में केंद्रित कर ली थी। लेकिन यदि नाना फङनवीस इस यदि नाना फङनवीस इसके विपरीत होते ना तो और मतलब कि शक्ति को बांट कर चलते तो मतलब मराठों का भविष्य अधिक अच्छा होता। परंतु नाना फङनवीस को शक्ति प्राप्त करने की बहुत चाह थी, मतलब वो शक्ति भी प्राप्त करना चाहते थे, किसी से ज़्यादा मिलकर भी नहीं रहते थे और सैनिक योग्यता भी नहीं थी। तो ऐसा व्यक्ति शायद ही अपने जीवन में सफल हो सकता है। और ये मतलब ये अवगुण मान लो चाहे कुछ भी मान लो या फिर उनकी कमजोरी मान लो, ये मतलब मराठों के लिए घातक सिद्ध हुई थी। ठीक है, तो देखिएगा मैंने आपको नाना फङनवीस का परिचय दिया है। अब हम आगे पढ़ेंगे नाना फङनवीस के प्रारंभिक जीवन के बारे में और उनकी उपलब्धियों के बारे में।
तो देखिएगा इनका आरंभिक जीवन। तो नाना फङनवीस का जन्म है ये 12 जनवरी 1742 ईस्वी को एक ब्राह्मण परिवार में हुआ था और उनके नाम, जन्म का नाम था बालाजी। इनके पिता का नाम जनार्दन था, अतः महाराष्ट्र की परंपरा के अनुसार इन्हें बालाजी जनार्दन कहकर पुकारते थे। ठीक है। पेशवा माधवराव प्रथम ने नाना को फडणवीस अर्थात पेशवाई के आय व्यय का हिसाब रखने वाला पद पर नियुक्त किया था। तो देखिएगा नाना फङनवीस का जो जन्म का नाम था वह बालाजी था, इनके पिता जनार्दन थे। तो महाराष्ट्र में परंपरा थी कि भाई जो पुत्र होता था उसके आगे उसके पिता का नाम होता था, तो इनका पूरा नाम मतलब था बालाजी जनार्दन। और जो फडणवीस है यह एक पद था, और ये कौन सा पद था? पेशवाई के आय व्यय का हिसाब रखने वाला। ठीक है। तो जो पेशवा माधवराव प्रथम था उसने नाना नाना अर्थात बालाजी जनार्दन को फडणवीस पद पर नियुक्त किया था। ठीक है। वित्तीय प्रबंध के लिए उत्तरदायी होने के कारण नाना का महत्व बढ़ता गया। नाना शरीर से दुर्बल थे और सैन्य संचालन में अयोग्य थे, अतः उसे उन्हें सैनिक अभियानों में नहीं भेजा जाता था। पेशवा नारायण राय की हत्या के बाद पूना में राघोबा अर्थात जो रघुनाथ राव था उसके विरुद्ध क्रोध की अग्नि जो प्रज्वलित हो गई थी। अतः नाना फडणवीस, सखाराम बापू, मोरब्बा आदि नेताओं ने बारह भाई समिति का गठन किया। उसके बाद राघोबा अर्थात जो रघुनाथ राव है उसको पेशवा पद से अलग करने की घोषणा की गई थी। और जो रघुनाथ राव है वह एक मतलब वो था षड्यंत्रकारी व्यक्ति था और इसने मतलब जैसे ही इनकी मृत्यु हो जाती है माधवराव की, तो वह मतलब नारायण राव जो नारायण राव है उसकी ये हत्या करवा देते हैं और खुद मतलब पेशवा बन बैठता है। लेकिन महादजी सिंधिया और आपका जो नाना फडणवीस जैसे धुरंधर जो नेता हैं उन्होंने इसको पेशवा पद से अलग कर दिया था। नारायण राव की विधवा पत्नी थी गंगाबाई, उसको जो उस समय गर्भवती थी, राज्य की अधिकारिणी बना गया। तो जब नारायण राव की हत्या करवा दी थी राघोबा ने, तो उनकी जो पत्नी थी गंगाबाई वह प्रेग्नेंट थी और मतलब उसको इन नेताओं ने राज्य की अधिकारिणी बनाया गया बनाया और सखाराम बापू को प्रमुख कार्यभारी और नाना फडणवीस को उसका सहायक बनाया गया। नाना फडणवीस समस्त सत्ता अपने हाथ में केंद्रित करना चाहता था, अतः धीरे धीरे उन्होंने बाराबाई समिति के सभी सदस्यों को पदच्युत कर शासन की समस्त शक्ति अपने हाथ में केंद्रित कर ली। नाना की यह प्रवृत्ति मराठा राज्य के लिए बड़ी घातक सिद्ध हुई, क्योंकि एकता जिस, जिन सरदारों में एकता होती है वहीं पे ही वो विजय करते हैं। यदि उनमें एकता नहीं होती तो वो दूसरे मतलब जो भी शक्ति है या फिर उनका जो शत्रु है उससे वो हार जाते हैं। और यही नाना फङनवीस के साथ होता है, क्योंकि पेशवा धीरे धीरे शक्तिहीन हो रहा था और नाना स्वयं संचालन करना नहीं जानते थे। नाना फङनवीस के समक्ष प्रमुख समस्या मराठा संघ की एकता बनाए रखते हुए राघोबा पर नियंत्रण रखना तथा अंग्रेजों के बढ़ते हुए प्रभाव को रोकना था। नारायण राव के मरने के बाद उनका पुत्र हुआ माधवराव द्वितीय। इसको पेशवा घोषित करने के बाद उसके पालन पोषण तथा उसे शासन संचालन की शिक्षा देने का दायित्व भी नाना का ही था। ठीक है। 18 अप्रैल 1774 ईस्वी को गंगाबाई के पुत्र होता है और इसका नाम रखा जाता है माधवराव द्वितीय। एक और से देखें तो ये मतलब जो आपका राघोबा था ये इसका माधवराव सेकंड का चाचा हो जाता है और इसे पेशवा घोषित कर दिया गया। इस अवसर पर राघोबा के पक्षपाती सरदारों ने कुछ समझौता करना चाहा, किंतु नाना राघोबा से कोई समझौता नहीं करना चाहता था, बल्कि उसने राघोबा के विरुद्ध एक सेना भेज दी थी। दिसंबर चौहत्तर में थाना के निकट राघोबा पराजित होता है और सूरत की ओर भाग गया। सूरत में राघोबा ने अंग्रेजों से सूरत जो मतलब अंग्रेजों से यह संधि कर लेता है और ये जो आपकी सूरत की संधि है ये कब होती है? सत्रह सौ पचहत्तर ईस्वी में। और सूरत की संधि के फलस्वरूप अगला मराठा युद्धों का सूत्रपात होता है। नाना ने भी कूटनीति से निजाम और हैदर अली को अपनी ओर मिलाकर अंग्रेज विरोधी गुट बना लिया था। ठीक है, किंतु वॉरेन हेस्टिंग्स ने निजाम को इस गुट से अलग कर दिया। अंग्रेजों के साथ हुए इस पूरे संघर्ष काल में नाना महाजी के साथ सहयोग करता रहा, किंतु सालबाई की संधि किंतु जो आपकी ये सालबाई की संधि कब हुई थी? सत्रह सौ बयासी ईस्वी में। इसके संबंध में नाना और महाजी में तीव्र मतभेद उत्पन्न हो गए थे। सालबाई की संधि की शर्तों को तय करने में महाजी को श्रेय दिया जाता था और इससे महाजी को एक स्वतंत्र शासक की स्थिति प्राप्त होती थी। इससे नाना की अधिकार लालसा लालसा और महत्वाकांक्षाओं को भारी धक्का लगा। अतः मृत्यु पर्यंत नाना इसी प्रयत्न में लगा रहा कि महाजी का प्रभाव न बढ़ने दिया जाए। यद्यपि उसकी ये नीति भी मराठा राज्य के लिए घातक सिद्ध हुई, क्योंकि मतलब वही बात है कि भाई नाना फङनवीस और महाजी सिंधिया वैसे तो ये बहुत ही वो अच्छे मराठा सरदार थे, लेकिन अब यहाँ पर इनमें कंपटीशन हो गया था और फिर अंदर ही अंदर एक दूसरे को एक काटने लगे, तो फिर मतलब मराठा संघ है इसका एक तरह से पतन हो गया था। अब देखिएगा नाना फङनवीस के कार्य और उपलब्धियां क्या क्या थी। तो नाना फङनवीस और रघुनाथ राव। नाना फङनवीस द्वारा अंग्रेजों को पराजित करना, टीपू सुल्तान को पराजित करना, निजाम को पराजित करना और अंग्रेजों के साथ संबंध। तो देखिएगा पहला पॉइंट है नाना फङनवीस और रघुनाथ राव। तो नाना फङनवीस भी उन अल्प व्यक्तियों में से थे जो पानीपत के तृतीय युद्ध में बच निकले थे, ठीक है। और पानीपत का तृतीय युद्ध कब हुआ था? चौदह जनवरी सत्रह सौ इकसठ ईस्वी को। सन सत्रह सौ बहत्तर में क्या होता है कि पेशव पेशवा माधवराव की मृत्यु हो गई और मराठा साम्राज्य में अराजकता की स्थिति आ गई थी। माधवराव की मृत्यु के बाद उसका भाई नारायण राव है वह पेशवा होता है, लेकिन लेकिन आ, मतलब इसका जो ये चाचा था किसका, मतलब माधवराव की मृत्यु के बाद उसका भाई नारायण राव पेशवा होता है। लेकिन क्या होता है कि जो चाचा था रघुनाथ राव नारायण राव का, ये है स्वयं पेशवा बनना चाहता था। ये हमने आपको पहले भी बताया कि भाई ये जो ये षड्यंत्रकारी व्यक्ति था, इसने षड्यंत्र रचा और सत्रह सौ तिहत्तर को नारायण राव पेशवा का वध करवा दिया और स्वयं पेशवा बन जाता है। अपनी स्थिति को सुदृढ़ करने के लिए बम्बई का जो गवर्नर था उससे सूरत की संधि करता है और सूरत की संधि होती है सत्रह सौ पचहत्तर ईस्वी में। और ये जो आपकी सूरत की संधि है इसमें क्या है कि भाई जो सालसेट और बेसिन के द्वीप देने का ये वचन देता है अंग्रेज़ों को, और कौन आपका ये राघोबा, और ये मतलब अंग्रेज़ों से सहायता प्राप्त करने के लिए सालसेट और बेसिन के द्वीप देने का वचन देता है। Nana Fadnavis पेशवा परिवार के स्वामी भक्त थे, अतः उन्होंने नारायण राव के पुत्र माधवराव द्वितीय को पेशवा बना दिया और अंग्रेज गवर्नर जनरल वॉरेन हेस्टिंग्स से पुरंदर की संधि कर ली। अब ये आपकी जो पुरंदर की संधि कब होती है? सत्रह सौ छिहत्तर ईस्वी को। देखिए स्टूडेंट, जो भी संधियां हैं ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, आप इनको याद करिएगा। अब देखिएगा मतलब ये जो Nana Fadnavis है ये अंग्रेज गवर्नर जनरल हेस्टिंग्स से पुरंदर की संधि तो करते हैं, परंतु कंपनी के डायरेक्टरों ने सूरत की संधि को ही मान्यता प्रदान की। इस कारण वारेन हेस्टिंग्स को भी रघुनाथ राव की सहायता करनी पड़ी। रघुनाथ राव की सहायता के लिए अंग्रेजी सेना का एक दस्ता बंबई से पूना की ओर गया, परंतु Nana Fadnavis ने होलकर तथा सिंधिया की सम्मिलित सेनाओं की मदद से उसे मार्ग में पराजित कर दिया। अंग्रेजों को हार कर मराठों से बड़गांव में एक अपमानजनक संधि करनी पड़ी थी। अंग्रेजों अंग्रेज इसमें हारे थे और इसको बड़गांव का समझौता भी कहा गया है। और ये आपका सत्रह सौ उन्यासी ईस्वी में होता है बड़गांव का समझौता। वारेन हेस्टिंग्स ने इस संधि को रद्द कर दिया और मराठों के विरुद्ध दो सेनाएं भेजी और बाद में मराठों और अंग्रेजों के बीच सालबाई की संधि होती है और ये मतलब आपकी सत्रह सौ बयासी ईस्वी में होती है। सालबाई की संधि ने एक बार फिर से भारतीय राजनीति में अंग्रेजों की प्रतिष्ठा स्थापित कर दी, ठीक है। अब देखिएगा अगला पॉइंट आता है आपका Nana Fadnavis द्वारा अंग्रेजों को पराजित करना। तो जो लॉर्ड वॉरेन हेस्टिंग्स है इसने जनरल गोडार्ड को मराठों के दमन के लिए भेजा। तो Nana Fadnavis ने अंग्रेजों के विरुद्ध एक शक्तिशाली संघ का निर्माण किया, जिसमें हैदराबाद का निजाम, मैसूर का शासक हैदर अली और नागपुर का भोंसले शामिल थे।
नाना फङनवीस की सेनाओं ने जनरल गोडार्ड को सत्रह सौ इक्यासी ईस्वी में पूना के निकट पराजित किया और सत्रह सौ बयासी में दोनों पक्षों में एक संधि हुई और यह संधि थी आपकी सालबाई की संधि, ठीक है। टीपू सुल्तान को पराजित करना। सत्रह सौ छियासी में नाना फङनवीस और निजाम की सेनाओं ने टीपू सुल्तान पर आक्रमण किया और बादामी पर अधिकार कर लिया। अब क्या होता है कि अंत में सत्रह सौ अट्ठासी में दोनों पक्षों में एक संधि हो गई, जिसके अनुसार टीपू ने मराठों को 48 लाख रुपए की धनराशि देना स्वीकार किया। सत्रह सौ नब्बे में टीपू सुल्तान और अंग्रेजों के मध्य युद्ध हुआ और इस अवसर पर मराठों और निजाम ने भी अंग्रेजों का साथ दिया। टीपू को पराजित होकर एक संधि करनी पड़ी, जिसके अनुसार मराठों को पश्चिमी कर्नाटक का प्रदेश प्राप्त हुआ, ठीक है। अगला पॉइंट आता है आपका निजाम को पराजित करना। तो सत्रह सौ पचानवे में मराठा ने मराठों ने खुर्दा नामक स्थान पर निजाम को पराजित किया। निजाम को भी एक नई संधि करनी पड़ी, जिसके अनुसार उसने पूना और हैदराबाद के बीच के कई जिलों पर मराठों का प्रभुत्व स्वीकार कर लिया। अंग्रेजों के साथ संबंध कैसे थे नाना फङनवीस के? तो जो सालबाई की संधि, इसके बाद नाना फङनवीस ने अंग्रेजों से मैत्रीपूर्ण संबंध स्थापित करने की नीति अपनाई, ताकि अंग्रेजों की सहायता से वह मराठा संघ पर अपना पूरा नियंत्रण रख सके। नाना ने टीपू सुल्तान की शक्ति के दमन के लिए अंग्रेजों को सैनिक सहायता दी थी, परंतु इसका परिणाम मराठों के लिए हानिकारक सिद्ध हुआ। सत्रह सौ बानवे में जब महादजी सिंधिया पूना आया तो नाना ने सिंधिया के प्रभाव को कम करने के लिए अंग्रेजों से सहायता मांगी। इससे पता चलता है कि नाना फङनवीस अंग्रेजों की सहायता से अपनी सत्ता सुरक्षित रखना चाहता था। तो अंत में मतलब नाना फङनवीस है, यह भी मतलब मराठों के लिए घातक सिद्ध होते हैं। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि नाना फङनवीस एक ब्राह्मण तो थे और ये भी कहा जाता है कि नाना की मृत्यु के साथ ही ब्राह्मण राज्य का भी अंत हो गया और पूना का भी पतन हो गया। नाना फङनवीस को श्रद्धांजलि अर्पित करते हुए जो आपके मतलब प्रसिद्ध इतिहासकार हैं, मतलब पामर नाम से, उन्होंने कहा कि नाना के साथ ही मराठा सरकार की बुद्धिमानी और आधुनिकता समाप्त हो गई थी, ठीक है। अब देखिएगा, हम कह सकते हैं कि भाई वे एक चतुर राजनीतिज्ञ, मतलब नाना फङनवीस एक चतुर राजनीतिज्ञ थे और लगभग तीस वर्षों तक पूना की राजनीति पर ये छाए रहे थे, ठीक है। तो ये था आपका नाना फङनवीस नामक एक नया चैप्टर और आगे के वीडियो में हम आपको मतलब आंग्ल मैसूर युद्धों के बारे में पढ़ाएंगे, तो बनाए रहें यूट्यूब चैनल IndiaOldDays पे।